हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल EDUBRAIN में। आज हम लोग class 10th का physics फिर से कंटिन्यू करने वाले हैं, चैप्टर नंबर 4 यानी कि magnetic effect of electric current. इससे पहले आपका हो चुका था पार्ट 1 और पार्ट 2, आज ये हमारा Part -3 वीडियो है। जो लोग नहीं देखे होंगे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, एक बार आप जरूर देखेंगे ताकि यहाँ से समझना आपके लिए आसान हो जाएगा, है कि नहीं। हम पहले बता दें आपको कौन-कौन सा टॉपिक हम लोग पढ़ चुके हैं और कहाँ से कंटिन्यू करेंगे। आपको सबसे पहले बता दिया गया है इंट्रोडक्शन में, ठीक है, कि मैग्नेट क्या होता है। मैग्नेट के बारे में बताया गया है कि मैग्नेट जो होता है आयरन सबस्टांस को क्या करेगा, आयरन लाइक सबस्टांस को अट्रैक्ट करेगा। जैसे आपका एग्जाम्पल में आयरन, निकल एंड कोबाल्ट। फिर Magnetic field लाइन के बताया गया कि Magnetic field लाइन क्या होगा, Bar magnet होगा तो उसका Magnetic field लाइन क्या होगा, उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या होगा, यानी कि कहाँ से ओरिजिनेट होगा और कहाँ पर टर्मिनेट होगा, ये सब बात हो चुका है, है कि नहीं। फिर उसके बाद आपको बताया गया क्या, current carrying conductor in straight conductor में बताया गया कि स्ट्रेट वायर में कैसा करंट होगा। फिर उसके बाद आपको बताया गया कि सर्कुलर लूप में करंट का बात यानी कि Magnetic field का बात हुआ किसमें, सर्कुलर लूप में। फिर then उसके बाद आपको बताया गया Right hand thumb Rule. क्या बताया गया, Right hand thumb Rule, यानी कि जब करंट नीचे जाएगा तो Magnetic field कैसा होगा, जब करंट ऊपर जाएगा तो Magnetic field कैसा होगा, ये सब डिस्कशन हुआ। Then उसके बाद हम लोग पढ़े क्या, Solenoid पढ़े। Solenoid में पढ़े हम लोग कि उसमें क्या क्या, कौन कौन सा ऐसा फैक्टर है जिस पे Solenoid डिपेंड करता है, यानी कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे तो क्या होगा, उसके Solenoid के अंदर Magnetic field कैसा होगा, बाहर कैसा होगा, ये सब सारा चर्चा हो चुका है। जैसे Solenoid का बाहर देखेंगे हम लोग तो जस्ट लाइक उसका बिहेवियर जो होता है Bar magnet की तरह होता है। कैसा बिहेवियर होता है, Bar magnet की तरह। यानी कि Bar magnet का बिहेवियर कैसा बताया गया आपको, Bar magnet का बिहेवियर बताया गया आपको कि जैसे क्या होगा, नॉर्थ से निकलेगा तो साउथ की तरफ जाकर के खत्म होगा, Magnetic field लाइन नॉर्थ से साउथ की तरफ जाएगा, यानी कि ओरिजिनेट होगा नॉर्थ से और टर्मिनेट होगा साउथ के पास। लेकिन अंदर में क्या होगा, अंदर में दिखने को मिलेगा कि साउथ से नॉर्थ की तरफ जा रहा है। जस्ट इसी की तरह कहाँ देखने को मिलेगा आपको, Solenoid में देखने को मिलेगा। ये सब बातें हो चुका था, आज हम लोग फिर वहां से कंटिन्यू करेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले इलेक्ट्रोमैग्नेट। क्या, सबसे पहले हम लोग देखेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है। इसको आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में ही बता चुके थे क्या कि इलेक्ट्रोमैग्नेट का मतलब क्या, कि वैसा मैग्नेट जो जब तक करंट जाएगा तो इसका बिहेवियर मैग्नेट की तरह रहेगा, आप करंट को हटाएं इसका बिहेवियर खत्म। यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेट का मतलब एकदम जनरली समझा जाए तो वैसा मैग्नेट जब हम लोग इसको क्या करेंगे, करंट को जब तक इससे पास करेंगे तो उसका बिहेवियर जो होगा मैग्नेट की तरह होगा, करंट का कनेक्शन खत्म, इसका मैग्नेट का बिहेवियर खत्म। यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेट जो है वो क्या है, टोटली आपका करंट पे डिपेंड करता है। देखिए लिखा हुआ है, इट इज टेम्पोररी मैग्नेट। कैसा मैग्नेट है? टेम्पोररी मैग्नेट है, यानी कि ये तुरंत है, तुरंत पता चला कि खत्म हो गया, है कि नहीं। टेम्पोररी मैग्नेट तो कैन बी इजिली डीमैग्नेटाइज, इसको हम लोग इजिली डीमैग्नेटाइज कर सकते हैं। इसका करंट के कनेक्शन खत्म किए, ये डीमैग्नेटाइज हो जाएगा। फिर क्या बोला है कि स्ट्रेंथ कैन बी वेरिड, और इसका जो स्ट्रेंथ है वो वेरी करता है। कैसे करेगा? जैसे मान लीजिए करंट का जो रेट है उसको आप बढ़ाएंगे घटाएंगे तो क्या होगा, इसका जो Magnetic field है वो भी क्या होगा, बढ़ेगा और घटेगा। यानी कि इसका Magnetic field जो है, मैग्नेट का इसका जो बिहेवियर है वो किस पे डिपेंड करता है, वेरी करते रहता है, यानी कि करंट पे वो डिपेंड करता है। पोलैरिटी कैन बी रिवर्स, और इसका जो पोलैरिटी है वो रिवर्स हो जाएगा। कैसे रिवर्स होगा वो हम लोग पढ़ेंगे, आगे भी बताया जाएगा आपको। करंट का डायरेक्शन चेंज करने से क्या होता है, Magnetic field का डायरेक्शन भी चेंज हो जाता है। फिर क्या बोला है कि जनरली स्ट्रॉन्ग मैग्नेट, क्या ये तो बोला गया कि एक, एक तरह से जनरली क्या है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है। अरे क्यों? क्योंकि जब तक करंट पास करेगा जब तक क्या रहेगा, मजबूती के साथ इसका बिहेवियर रहेगा, यानी कि स्ट्रॉन्ग मैग्नेट की तरह इसका बिहेवियर रहेगा। भले वो बाद में क्या हो, कनेक्शन कटेगा तो इसका बिहेवियर खत्म हो जाएगा, लेकिन जब तक रहेगा स्ट्रॉन्ग तरीके से रहेगा, है कि नहीं। तो ये आपका स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है, इसमें पोलैरिटी क्या होता है, रिवर्स हो जाता है, और इसका जो स्ट्रेंथ है वो वेरी करता है। ये आपका चार पॉइंट इंपॉर्टेंट था। क्या कि जो हम भी जैसे देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेट में आपको क्या क्या पॉइंट याद रखना है, तो पहला नंबर पॉइंट है कि कैसा है, तो टेम्पोररी मैग्नेट है। क्या है? टेम्पोररी मैग्नेट है, और ये इजीली इसको हम लोग डीमैग्नेटाइज कर सकते हैं। इसका स्ट्रेंथ जो होता है वेरी करता है, और इसका पोलैरिटी है वो क्या हो सकता है, रिवर्स हो सकता है, और जनरली स्ट्रांग होता है। जब हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट का बात कर ही लिए तो परमानेंट मैग्नेट का भी बात कर लेते हैं। देखिए परमानेंट मैग्नेट इसके बाद आता है, परमानेंट का क्या बात है, परमानेंट का भी हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए परमानेंट मैग्नेट में आपका क्या लिखा हुआ है कि can not be easily demagnetise, इसको हम लोग इजिली डीमैग्नेटाइज नहीं कर सकते हैं, यानी कि हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह इसको हम लोग तुरंत भर में डीमैग्नेटाइज नहीं कर सकते हैं। उसमें क्या था, टेम्पोररी मैग्नेट, इसका नाम में ही लगा हुआ है का परमानेंट मैग्नेट, है कि नहीं, ये कुछ परमानेंट है, है कि नहीं। स्ट्रेंथ इज फिक्स, और इसका जो स्ट्रेंथ है वो फिक्स है, वेरी नहीं करता है। Polarity can not be reverse, उसका सब उल्टा इसमें देखने को मिल रहा है, है कि नहीं। वो टेम्पोररी मैग्नेट होता था, ये परमानेंट मैग्नेट है। वो क्या बोल रहा था कि उसको हम लोग इजीली डीमैग्नेटाइज कर सकते हैं, लेकिन हम लोग इसको इजीली डीमैग्नेटाइज नहीं कर सकते हैं। फिर देन क्या लिखा हुआ है कि स्ट्रेंथ इज फिक्स, इसका जो स्ट्रेंथ है फिक्स है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेट का क्या होता था, वेरी करता था। Polarity can not be reverse, उसमें क्या बोला गया था कि पोलैरिटी रिवर्स हो सकता है, लेकिन इसमें पोलैरिटी रिवर्स नहीं हो सकता है। देन फिर क्या लिखा हुआ है, जनरली वीक मैग्नेट, लेकिन लास्ट वाला जो लाइन है ध्यान देंगे क्या, उस वो स्ट्रांग मैग्नेट था, लेकिन ये क्या है, जनरली वीक मैग्नेट है, ये कमजोर है उसके कंपेयर में, है कि नहीं। लेकिन कमजोर है, टिकाऊ है, ये बदलता नहीं है, है कि नहीं। तो परमानेंट मैग्नेट यानी कि और इलेक्ट्रोमैग्नेट में हम लोग को डिफरेंसेस पता रहना चाहिए कि दोनों में अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है, है कि नहीं। फिर देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग का है कि force on a current carrying conductor in a magnetic field, यानी कि आपको देखना होगा कि फोर्स उसमें क्या होगा करंट कैरिंग कंडक्टर में। जब हम लोग Magnetic field का बात करेंगे तो देखिए सबसे पहले यानी कि बताया गया है आपको कि force on a current carrying conductor, जिससे क्या हो रहा है, जिस कंडक्टर से करंट पास हो रहा है उसमें हम लोग को फोर्स देखने को मिलेगा, और वो क्या वहां पर Magnetic field तो क्रिएट होगा ही, क्योंकि तो नॉर्मल सा बात है कि जिस वायर से करंट जाता है उसके आसपास क्या हो जाता है, Magnetic field क्रिएट हो जाता है, और वहां पर हम लोग फोर्स का भी क्या करेंगे, फील करेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, बोला है कि क्या Andre Marie Ampere suggested that magnet also exert an equal and opposite force on a current carrying conductor. क्या बोल रहा है, जैसे ये वर्ड कहां पर और यूज हुआ था, इक्वल एंड अपोजिट, आप जब क्लास नाइन्थ में पढ़ रहे होंगे न्यूटन थर्ड लॉ में आपको बताया गया होगा क्या कि एवरी एक्शन क्या इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, यानी कि आप इधर से धक्का देंगे उधर से भी आपको धक्का मिलेगा और बराबर फोर्स के साथ मिलेगा। वो सब बात आप नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे, Newton third law of motion में पढ़े होंगे। लेकिन यहां पर भी वही बात नहीं दिख रहा है आपको क्या कि Andre Marie Ampere suggested that the magnet also exert an equal and opposite force. क्या करता है, इक्वल और अपोजिट फोर्स लगाता है on a current carrying conductor. ये जब भी फंडा होगा कब होगा, जिससे क्या होगा, कंडक्टर यानी कोई ऐसा कंडक्टर जिससे करंट पास हो रहा होगा उसके बाद ये होगा, है कि नहीं, उसी में ये देखने को मिलेगा। फिर क्या लिखा हुआ है कि the displacement in a conductor is the maximum when direction of current is right angle to the direction of magnetic field. यानी कि उस समय क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट जो होगा कंडक्टर के बीच में मैक्सिमम होगा। कब, जब यानी कि देखिए डायरेक्शन ऑफ करंट और डायरेक्शन ऑफ Magnetic field के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा होगा, उस समय क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट आपको मैक्सिमम देखने को मिलेगा कंडक्टर के बीच में, है कि नहीं। फिर क्या बोला गया है कि direction of force is reversed on reversing the direction of current, यानी कि यदि आप करंट का डायरेक्शन को रिवर्स करते हैं तो क्या होगा, उसका जो डायरेक्शन है फोर्स का वो भी बदल जाएगा, है कि नहीं। यानी कि direction of force is reverse, direction of force क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, चेंज हो जाएगा। कब, जब reversing the direction of current, आप करंट को बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर्स का भी डायरेक्शन बदल जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, है कि नहीं। तो ये भी आपको पता रहना चाहिए, एक कंसेप्ट लिखा हुआ है।
सेकंड पॉइंट भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या कि डिस्प्लेसमेंट कंडक्टर के बीच में कब ज्यादा देखने को मिलेगा, तो जब क्या होगा, डायरेक्शन ऑफ करंट और डायरेक्शन ऑफ Magnetic field के बीच में राइट एंगल बनेगा, यानी कि 90 डिग्री का एंगल का फॉर्मेशन होगा, उस समय डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होगा, है कि नहीं। और ये भी आपको पता रहना चाहिए कि डायरेक्शन ऑफ फोर्स रिवर्स हो जाएगा जब हम लोग करंट के डायरेक्शन को क्या करेंगे, रिवर्स करेंगे, यानी कि direction of current is reversing then the direction of force is reverse, ये बात लिखा हुआ है। यहाँ तक आपको क्लियर रहना चाहिए। अब देखिए बात आता है इस इमेज का। इस इमेज में आपको बताया गया है क्या कि जब ये करंट पास करेंगे, ये आपका बुक में भी इमेज दिया होगा बहुत अच्छे तरीके से, है कि नहीं। एक आपको यहाँ पर मैग्नेट को क्या किया है, लटकाया हुआ है, और इसमें सर्किट में आपको दिखाया गया है क्या कि जब इससे करंट पास किया जा रहा है तो इसमें आपको यही डिस्प्लेसमेंट देखने को मिलेगा। इसी में क्या, जैसे पहले हम लोग इसको पढ़ते थे अदर नाम से, वो ठीक है, लेकिन इसी में आपको देखने को क्या मिलेगा कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कब होगा। तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट का चर्चा हो ही गया कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कब होगा, वो भी बता दिया गया कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कब देखने को मिलेगा, तो जब यानी कि आपको डायरेक्शन क्या हो जाएगा, फिक्स रहेगा, किसका किसका, उसके बीच में 90 डिग्री का एंगल देखने को मिलेगा। बताइए किसके किसके बीच में, अभी तो बताए थे, ऊपर में देख लीजिए क्या, तो बताया गया था मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कब होगा, जब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा उस समय डायरेक्शन ऑफ करंट और डायरेक्शन ऑफ Magnetic field के बीच में एंगल क्या होगा, 90 डिग्री होगा। तो इसमें आपको वही दिखाएगा कि इसके बीच में तो आता है, फोर्स शो तो होता है, लेकिन मैक्सिमम कब शो होगा उसका कंडीशन यहीं से हम लोग फाइंड करेंगे, है कि नहीं। फिर उसके बाद आता है Fleming लेफ्ट हैंड रूल। अरे राइट हैंड रूल पढ़ लिए, किसका, फ्लेमिंग का नहीं, फ्लेमिंग का नहीं, क्योंकि फ्लेमिंग का राइट हैंड अब नहीं पढ़ना है, उसका बस लेफ्ट ही पढ़ना है, है कि नहीं। अब देखिए इसका हम लोग पढ़ते हैं क्या, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल। फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल हमको क्या बताता है, उसको थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे। जैसे देखिए आप भी अपना लेफ्ट हैंड रूल को देखने के लिए लेफ्ट हैंड को क्या करेंगे, ट्राई करेंगे अच्छे से, जैसे जैसे इसका आपको दिखेगा वो आप देखने का कोशिश करेंगे, है कि नहीं। तो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है कि stretch, Fleming left hand rule में क्या लिखा हुआ है कि स्ट्रेच द थंब, थंब को क्या करिए, स्ट्रेच करिए, खींचिए, फिर four finger and the middle finger, ये तीन फिंगर आपका सलामत रहना चाहिए इसको हम लोग देखने के लिए। ये दो फिंगर रहे या ना रहे इसका यूज नहीं है, लेकिन तीन फिंगर का यूज अभी पड़ेगा हमको, है कि नहीं। क्या लिखा हुआ है कि stretch the thumb, four finger and the middle finger of your the left hand such that they are the mutually perpendicular. आप इस तरह से स्ट्रेच करिए तीनों को, जो क्या हो आपस में तीनों परपेंडिकुलर हो, क्या हो तीनों आपस में परपेंडिकुलर हो, तब ये चीज आपको देखने को मिलेगा। कैसे करिएगा, तो आप कुछ इस तरीके से करिएगा। देखिए ये थंब इधर, ये ऊपर में और ये परपेंडिकुलर, यानी कि इसके साथ इसका 90 डिग्री, इसके साथ इसका 90 डिग्री, और कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। और ये जो थंब होगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, तो जो हमारा थंब होगा वो रिप्रेजेंट करेगा, क्या रिप्रेजेंट करेगा, तो ये हमारा मोशन करेगा रिप्रेजेंट। क्या करेगा, हमारा मोशन रिप्रेजेंट करेगा। यानी कि कहने का मतलब क्या कि जो थंब होगा, थंब को हम लोग क्या लिख सकते हैं बताइए, बताइए जल्दी। फोर्स लिख सकते हैं, मोशन लिख सकते हैं। और ये देखिए कहने का मतलब क्या, यहाँ पर फोर्स लिख सकते हैं, मोशन लिख सकते हैं। और जो ऊपर वाला होगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा? ए फोर फिंगर, ए वाला, ये क्या करेगा बताइए? Magnetic field रिप्रेजेंट करेगा। क्या रिप्रेजेंट करेगा? Magnetic field रिप्रेजेंट करेगा। फिर उसके बाद जो इधर साइड में आपको दिख रहा है ये क्या रिप्रेजेंट करेगा? तो ये आपको करंट रिप्रेजेंट करेगा। क्या रिप्रेजेंट करेगा? करंट रिप्रेजेंट करेगा। तो आप यहां से रिलेशन बना सकते हैं, आराम से बना सकते हैं, है कि नहीं? क्या जैसे पहला वाला है फोर्स को रिप्रेजेंट करता है, इमोशन या फोर्स को रिप्रेजेंट करता है, तो फादर मदर है कि नहीं? क्या लिखेंगे? फादर, यहां पर लिखिएगा फादर, यहां मदर और यहां पर लिखिएगा चाइल्ड। क्या लिखिएगा? फादर, यानी कि जो थंब है वो क्या रिप्रेजेंट करेगा बताइए, ध्यान से देखिए, ये आपका लेफ्ट हैंड रूल है, ये क्या करेगा? फादर, मदर और चाइल्ड, फादर मदर और चाइल्ड। फादर का मतलब क्या करेगा? ये फोर्स को रिप्रेजेंट करेगा, ये मदर Magnetic field को रिप्रेजेंट करेगा और चाइल्ड ये करंट को रिप्रेजेंट करेगा, है कि नहीं? तो ये आपको इस तरीके से याद रखना है, क्या? फादर मदर और चाइल्ड याद रखना है, है कि नहीं? फादर मदर और चाइल्ड के तरीके से याद रखेंगे तो फोर्स, Magnetic field और करंट के तरीका आपका याद रहेगा, हमेशा के लिए याद हो जाएगा। क्या लिखा हुआ है कि if force, अब क्या लिखा हुआ है? If fore finger point in the direction of magnetic field, जो फोर फिंगर है वो Magnetic field को रिप्रेजेंट करेगा। Middle finger in the direction of current, यानी कि मिडिल फिंगर को हम लोग क्या करेंगे, तो जो मिडिल फिंगर है उसको करंट के डायरेक्शन में करेंगे। इसको कहाँ करेंगे? करंट के डायरेक्शन में करेंगे। और बताया गया है इसको कहाँ पर, तो Magnetic field के डायरेक्शन में। और फिर then thumb will be pointed the direction of motion और फोर्स, और जो थंब है वो किस डायरेक्शन में रहना चाहिए, तो मोशन और फोर्स रिप्रेजेंट करने का काम करेगा, है कि नहीं। अब क्या लिखा हुआ है कि हार्ट एंड ब्रेन, हार्ट और ब्रेन में क्या होता है, in the human body है सिग्निफिकेंट Magnetic field, उसमें क्या होता है, एक महत्वपूर्ण तरीके का Magnetic field रहता है जो काम करता है वहां पर, कहां पर, तो हार्ट और ब्रेन में काम करता है, है कि नहीं। तो ये तरीका हम लोग को पता रहना चाहिए Fleming लेफ्ट हैंड रूल का, कि जो हमारा थंब होगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, फोर्स और मोशन रिप्रेजेंट करेगा, कहने का मतलब। और ये आपका जो फोर फिंगर होगा वो क्या करेगा, Magnetic field रिप्रेजेंट करेगा। और जो ये आपका मिडिल फिंगर होगा वो करंट रिप्रेजेंट करेगा। तो आप उसमें रखने का काम करेंगे, करंट जिस डायरेक्शन में जा रहा है उस डायरेक्शन में करंट देखेंगे तो आपको सारा चीज पता चल जाएगा कि हाँ करंट मान लीजिए इधर जा रहा है, अंदर की तरफ जा रहा है, तो आपको पता चल जाएगा क्या कि Magnetic field किधर है और हमारा फोर्स किधर लगने वाला है। ये Fleming लेफ्ट हैंड रूल हमको एकदम क्या करेगा, एक्चुअल चीज बता देगा, है कि नहीं।
और लास्ट में लिखा हुआ था कि हार्ट और जो ब्रेन है ह्यूमन बॉडी का, वहां पर एक सिग्निफिकेंट Magnetic field क्रिएट होता है हार्ट और ब्रेन में, है कि नहीं। फिर देखिए उसके बाद अब ये जो दो पॉइंट है ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा हुआ है, एमआरआई। एमआरआई का मतलब क्या, जैसे आपको बताए थे सबसे पहले क्या कि एमआरआई का मतलब जैसे मान लीजिए आपका कभी शोल्डर में चोट आ गया या गर्दन में चोट आ गया, तो आप कहीं जाते होंगे जांच कराने, तो सबसे पहले क्या बोला जाता है, क्या आप एमआरआई करा के लाइए। जब आप एमआरआई करा के लाते हैं और उसका रिपोर्ट देखा जाता है, तब उसके अनुसार क्या किया जाता है, आपका ट्रीटमेंट किया जाता है। तो एमआरआई है क्या, लिखा हुआ है कि मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। इसका मतलब क्या, ये तो फुल फॉर्म हो गया कि मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग है क्या, तो image of internal organ body. क्या, image of internal organ body can be obtained using magnetic field of organ. यानी कि Magnetic field ऑफ ऑर्गन के थ्रू क्या किया जाता है, इंटरनल ऑर्गन का उसका पूरा का पूरा एकदम आपका क्या किया जाता है, एग्जैक्ट इमेज बना दिया जाता है, जिसके कारण से जो भी फॉल्ट होगा वो फॉल्ट उसमें दिखाई देगा, और वहां मान लीजिए कि फॉल्ट दिखाई दिया उसके अनुसार उसका ट्रीटमेंट होगा। तो यही बोला है क्या कि image of internal organ, image of internal organ of a body can be obtained using the magnetic field of the organ. यानी कि Magnetic field के थ्रू क्या किया जाता है, उसका इंटरनल बॉडी का जो इमेज है वो क्रिएट कर लिया जाता है, बना लिया जाता है, जिसके कारण से यदि फॉल्ट हुआ तो उसका पहचान हो जाएगा, है कि नहीं। फिर then उसके बाद हम लोग को पढ़ना है क्या, गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर का क्या काम है, लिखा हुआ है कि the instrument that can detected the presence of current in a circuit, it also detect the direction of current. ये क्या करता है, ये बताता है कि उस इंस्ट्रूमेंट से हम लोग पता कर सकते हैं कि उसमें करंट प्रेजेंट है कि नहीं। यदि पता कर लिए कि करंट है सर्किट में तो उसका डायरेक्शन भी बताने का काम करता है, यानी कि करंट का डायरेक्शन भी बताएगा, है कि नहीं। ऐसे हम लोग आपको पता रहना चाहिए कि दो इंस्ट्रूमेंट का बात कर चुके हैं, है कि नहीं। इलेक्ट्रिसिटी वाले में क्या क्या, एम मीटर और वोल्ट मीटर, और इसमें क्या कर लिए, गैल्वेनोमीटर। ये क्या करेगा, करंट को बताएगा कि करंट इसमें है कि नहीं, और जब करंट है तो उसका डायरेक्शन क्या है ये क्लियर कर देगा। कौन, गैल्वेनोमीटर। तो इसका भी इंपॉर्टेंस है, है कि नहीं। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे क्या, एसी। एसी का मतलब ये नहीं कि जो अभी चल रहा है एसी, इसका बात नहीं। एसी का मतलब Alternate current. दो टाइप का करंट होंगे, एक एसी दूसरा D c. तो एसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, उसका एडवांटेज क्या है एसी का वो भी देखेंगे, और उसका डिसएडवांटेज क्या है। जैसे मान लीजिए कोई भी चीज पढ़ रहे हैं, अब मान लीजिए कि उसका एडवांटेज नहीं हो तो मजा आएगा क्या? नहीं। तो उसका हमको जानना है कि उसका एडवांटेज क्या है। काम कर रहे हैं तो हमको उससे बेनिफिट क्या मिलने वाला है, उससे एडवांटेज क्या है। बिना बेनिफिट का हम कोई काम नहीं करेंगे, मजा भी नहीं आएगा करने में। इसलिए सबसे पहले हम लोग को जानना होगा कि उसका एडवांटेज क्या है, और जब एडवांटेज जान जाएंगे तो फिर उसका जानेंगे कि डिसएडवांटेज क्या है। अरे एडवांटेज तो इतना है तो कुछ तो डिसएडवांटेज भी होगा, तो भी हम जान जाएंगे। तो क्या Alternate current में देखिए बात करते हैं, Alternate current क्या है। तो सबसे पहले लिखा गया है क्या कि the current which reverses its direction periodically. इसका मतलब क्या कि जो इसका करंट है वो क्या होता है, रिवर्स होता है। पीरियोडिकली कहने का मतलब क्या, एक सर्टेन टाइम के बाद पीरियोडिकली, पीरियोडिक मोशन सुने होंगे, वो क्या होता है, रिपीट होता है। उसी तरीके से क्या बोला है कि the current which reverses its direction periodically. और फिर बोला है क्या कि in India AC reverse its direction in every one by hundred second. One by hundred second कहने का मतलब क्या कि वन अपॉन हंड्रेड सेकेंड में एसी जो होता है अपने डायरेक्शन को रिवर्स करता है। अब टाइम पीरियड लिखा हुआ है, टाइम पीरियड कैसे, तो वन बाई हंड्रेड, अब जैसे पीरियोडिक है तो वन बाई हंड्रेड इधर का, वन बाई हंड्रेड इधर का, दोनों को ऐड कर लिया, one by hundred, one by hundred, तो ये मिलके क्या हो गया बताइए, हंड्रेड इसका एलसीएम हो गया और वन वन मिलके क्या हो गया टू, तो यानी कि वन बाई फिफ्टी। अब इसका मतलब देखिए ए एसी का मतलब आपका ये पॉइंट नहीं, इस पे आप ज़्यादा फोकस देंगे तो उलझ जाएंगे। अब बोला क्या कि फ्रीक्वेंसी जो होता है वन अपॉन टाइम पीरियड, ये किसको नहीं पता है कि फ्रीक्वेंसी का फार्मूला क्या होता है, F equal to one by T, यानी कि टाइम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो वन बाई फिफ्टी का मतलब क्या हो जाएगा, फिफ्टी एच जेड का मतलब उसका फ्रीक्वेंसी का यूनिट होता है हर्ट्ज, यानी कि फिफ्टी हर्ट्ज होगा फ्रीक्वेंसी किसका, तो एसी में आपको देखने को मिलेगा, टाइम पीरियड बता दिएगा, उसके बाद फ्रीक्वेंसी बता दिएगा, ठीक है। लेकिन मेन तो हमको पढ़ना है क्या कि Alternate current का एडवांटेज क्या होगा और डिसएडवांटेज क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले क्या लिखा हुआ है कि AC can be transmitted over a long distance without much loss of energy, यानी कि जो इसका मेन एडवांटेज है ना, वो एडवांटेज क्या है कि एसी को हम लोग लंबे डिस्टेंस तक ले जा सकते हैं और बिना एनर्जी को लॉस किए। क्या है उसका मेन एडवांटेज यही है कि मान लीजिए यहाँ से दूर तक भी क्या करना है, करंट को ले जाना है, तो एसी करंट रहेगा तो हम इजीली ले जा सकते हैं, क्योंकि बीच में एनर्जी का लॉसेज उतना नहीं होगा, करंट चला जा सकता है। लेकिन डीसी ले जाइएगा तो पता चलेगा कि यहाँ कुछ और है करंट, वहां गया, जाते जाते बल्ब क्या हो रहा है, भक भका रहा है, है कि नहीं। कभी कभी देखते होंगे बैटरी वाला में आपको क्या कि बैटरी के पास वाला बल्ब एकदम अच्छा लाइट कर रहा है कि नहीं। और मान लीजिए आप क्या घर से बाहर या कहीं ज़्यादा डिस्टेंस पर लाइट लगाए हैं तो वहां वाला क्या कर रहा है, लग रहा है कि जल तो रहा है लेकिन उसका जलने का लाभ नहीं मिल रहा है, है कि नहीं। तो इस तरह से एसी का जो सबसे मेन पॉइंट है यही है क्या कि AC can be transmitted over a long distance without much losses of energy, यानी कि बिना एनर्जी को हम लोग क्या किए खोए हम लोग क्या करते हैं।
बिना एनर्जी को खोए ये पूरा डिस्टेंस तक जा सकता है, लंबे डिस्टेंस तक जा सकता है। और जो इसका डिसएडवांटेज है वो क्या है, तो लिखा हुआ है क्या कि AC can not be store, AC को हम लोग स्टोर करके नहीं रख सकते हैं, एसी करंट को स्टोर करके नहीं रखा जा सकता है। लेकिन ये डीसी में उल्टा होगा क्या कि यानी कि ये शॉर्ट डिस्टेंस पे जाएगा तो काम करेगा, लॉन्ग डिस्टेंस ले जाइएगा एनर्जी का लॉसेस होगा, वो आपके लिए सूटेबल नहीं होगा। लेकिन डीसी को क्या करिएगा बताइए, स्टोर कर सकते हैं, एसी को नहीं कर रहे हैं तो। ये दोनों में हम लोग को चेंजेस देखने को मिलेगा। तो हम लोग को जानना है कि Alternate current क्या होता है, उसका एडवांटेज यानी कि एसी को हम लोग लंबे डिस्टेंस तक ले जा सकते हैं बिना किसी एनर्जी लॉस का, है कि नहीं। और डिसएडवांटेज क्या है कि उसको स्टोर करके नहीं रख सकते हैं, है कि नहीं। अब देखिए जब एसी पढ़ लिए तो डीसी क्यों छोड़ेंगे, आपका डीसी भी आ गया क्या, Direct current क्या होगा। Direct current में भी वही बात लिखा हुआ है क्या कि the current which does not reverse its direction, यानी कि इसमें डायरेक्शन रिवर्स नहीं होता है, उसमें क्या होता था, रिवर्स होता था, सब उसका उल्टा चलेगा, है कि नहीं। डीसी can be stored, AC को स्टोर नहीं करते थे, डीसी को हम लोग स्टोर कर सकते हैं। Loss of energy during transmission over long distance is high. अब क्या बोल रहा है कि लॉस ऑफ एनर्जी, एनर्जी का लॉस होगा, कब होगा, during transmission over long distances is high, यानी कि जब ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कराइएगा वायर को, क्या मान लीजिए कि करंट को एक जगह से दूसरे जगह ले जाना है लेकिन मोर डिस्टेंस है, तब उस कंडीशन में क्या होगा, डीसी वाले में एनर्जी का लॉसेस होगा, लेकिन एसी में ये काम नहीं हो रहा था। तो यही तो डिफरेंस है एसी और डीसी में, है कि नहीं। फिर क्या लिखा हुआ है कि सोर्सेस ऑफ डीसी, यानी कि डीसी Direct current का क्या क्या सोर्स है जहां से हमको एनर्जी मिलता है। तो पहला नंबर हो सकता है सेल छोटे लेवल पे, फिर बैटरी, फिर उसके बाद स्टोरेज सेल, यानी कि जिसमें क्या किया जाएगा, यानी कि स्टोर करके एनर्जी को रखा जाएगा, क्योंकि एसी में स्टोर नहीं होता है, लेकिन डीसी का तो यही खूबी है कि उसमें क्या होता है, एनर्जी स्टोर होता है, है कि नहीं। लेकिन भले ही उसको दूर ले जाना होगा तो क्या होगा, एनर्जी का लॉसेस हो जाएगा, है कि नहीं। फिर देखिए नेक्स्ट, अब नेक्स्ट में हम लोग को पढ़ना क्या है, Domestic electric circuit, यानी कि हमारा घरेलू जो इलेक्ट्रिक सर्किट होगा उस पर चर्चा होगा। Domestic electric circuit क्या होता है, है कि नहीं, और उसका एक एक पॉइंट हम लोग ध्यान से देखेंगे। जो फर्स्ट पॉइंट है वो क्या लिखा हुआ है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, है कि नहीं, अपना काम है, है कि नहीं, घर का काम है तो इसको क्यों नहीं देखेंगे। क्या लिखा हुआ है, Domestic electric circuit क्या होता है। There are three kinds of wire use, उसमें हम लोग तीन तरह का वायर यूज करते हैं। किसमें, Domestic electric circuit में तीन तरह का वायर यूज करते हैं। तो कौन कौन सा, आइए देख लेते हैं। एक लाइव वायर, इसका मतलब क्या, positive with the red insulation cover, यानी कि हम लोग देखे होंगे क्या, जब घर उर में आप होंगे तो क्या देखे होंगे, या अभी भी आपको दिख रहा होगा आसपास में वायर होगा तो क्या, जैसे डीसी में जो यूज किया जाता है और ये सब आपको देखिए बताया गया क्या।
कि ये जो लाइव वायर होगा वो किस तरह का होगा, पॉजिटिव होगा, और पॉजिटिव के साथ साथ क्या होगा, पॉजिटिव होगा, और उसका जो कवर रहेगा वो किस तरह का रहेगा, रेड कलर का रहेगा। फिर एक बोला गया न्यूट्रल वायर। न्यूट्रल वायर का मतलब ये बोला गया कि आपका वो निगेटिव रहेगा, क्या रहेगा, वो निगेटिव रहेगा, और उसका जो कवर रहेगा with a black insulation cover, यानी कि उसका जो कवर रहेगा वो किस तरह से रहने वाला है, ब्लैक, जैसा मेरा बोर्ड दिख रहा है उस तरह का उसका कवर रहने वाला है। तो ये हमको पता रहना चाहिए कि जब भी हम लोग Domestic electric circuit का बात करेंगे तो उसमें थ्री टाइप का वायर यूज करेंगे। कितने टाइप का, थ्री टाइप का। पहला जो होगा उसको बोलेंगे लाइव वायर, वो कैसा होगा, तो मेरा पॉजिटिव होगा, और किस कलर में रहेगा आपका उसका कवर, तो रेड कलर में रहेगा। सेकंड वाला क्या होगा, न्यूट्रल वायर रहेगा, वो कैसा होगा, निगेटिव होगा, और उसका जो ऊपर से कवर किया हुआ रहेगा यानी कि इंसुलेशन किया हुआ रहेगा वो किस तरह का रहेगा, तो ब्लैक कलर का रहेगा। किस तरह का रहेगा, ब्लैक कलर का रहेगा, है कि नहीं। और जो थर्ड वाला होने वाला है अर्थ वायर, क्या, earth wire with green insulation cover, यानी कि इसको बोलिए क्या कि जो अर्थ वायर होगा वो किस तरह से रहेगा बताइए, तो ग्रीन कलर का रहेगा। किस तरह का रहेगा, ग्रीन कलर का रहेगा। अर्थ वायर से आपको क्या पता चल रहा है कि वायर तो दो गो रहेगा, है कि नहीं, एक रेड कलर का एक ब्लैक कलर का रहेगा, लेकिन अर्थ वाला जो क्या करेगा, अर्थिंग अर्थिंग में यूज करते हैं, उसका कलर क्या दे दिया, ग्रीन कलर दे दिया, है कि नहीं। अब देखिए क्या लिखा हुआ है कि the potential difference between the live and natural wire, क्या लाइव एंड न्यूट्रल वायर, है कि नहीं। अब बोला है कि पोटेंशियल डिफरेंस दोनों के बीच में क्या होगा, किसके किसके बीच में, तो लाइव वायर और न्यूट्रल वायर के बीच में। अब क्या कहां पर का बात कर रहा है, तो इंडिया में। अरे हम भी इंडिया में हैं, आप भी इंडिया में हैं, तो बात भी तो कहाँ का करेंगे, इंडिया का ना करेंगे, है कि नहीं। तो क्या इंडिया में हम लोग को दोनों में डिफरेंस कितना को देखने को मिलेगा, किसके बीच में, तो लाइव वायर और न्यूट्रल वायर के बीच में, तो आपको देखने को मिलेगा 220 वोल्ट। कितना, 220 वोल्ट। कितना का देखने का गैप मिलेगा, 220 वोल्ट का। किसके किसके बीच में, तो लाइव वायर और न्यूट्रल वायर के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस हमारा 220 वोल्ट का देखने को मिलेगा। अब क्या लिखा हुआ है, पोल। पोल में क्या लिखा हुआ है कि मेन सप्लाई, ठीक है, उसके बाद फ्यूज, उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी मीटर और उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर बॉक्स और टू सेपरेट सर्किट। इसका मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए कि पोल से कनेक्शन हुआ तो वहां से इलेक्ट्रिसिटी आया मेन सप्लाई से, है कि नहीं, पोल पे आ रहा है इलेक्ट्रिक करंट, वहां से मेन सप्लाई हुआ, सप्लाई से आया हमारे पास, है कि नहीं, फ्यूजर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी के पास आया। जैसे हम लोग जहां लगाते हैं फ्यूजर, यानी कि कहीं बर्बाद कुछ नहीं करेगा। फ्यूजर का बताया गया ना कि फ्यूज जो होता है क्या होता है, सेफ्टी डिवाइस होता है, यानी कि खुद बर्बाद हो जाता है लेकिन दूसरे को आबाद रखता है, दूसरे को बर्बाद नहीं होने देता है, उसका यही रोल है, इसीलिए उसका नाम क्या पड़ा है, सेफ्टी डिवाइस। तो देखिए इसमें बताया गया क्या कि पोल से आएगा मेन सप्लाई और वहां से फिर फ्यूज और फिर देन इलेक्ट्रिसिटी मीटर में आएगा और मीटर के बाद क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूटर बॉक्स। कहने का मतलब वहां से सेपरेट सेपरेट सर्किट में चला जाएगा। मान लीजिए अब वहां से आप जो भी चलाइए, बल्ब जलाइए, फैन चलाइए, एसी चलाइए, कूलर चलाइए, आप वहां से यूज करते रहिए, है कि नहीं। फिर देन उसके बाद देखिए हम लोग को क्या, उसके बाद ये वायर आपको दिखाया गया है। जो जो बात उसमें हुआ क्या कि जब हम लोग पढ़ेंगे क्या Domestic electric circuit, तो उसमें थ्री टाइप के वायर होंगे। थ्री टाइप के वायर में आपको बताया गया कि कुछ क्या होगा, रेड कलर का होगा, कुछ क्या होगा, ब्लैक कलर का होगा और कुछ ग्रीन कलर का होगा। जो रेड कलर का होगा उसको लाइव वायर बोलेंगे, जो ब्लैक कलर का होगा उसको न्यूट्रल वायर बोलेंगे और जो ग्रीन कलर का होगा उसको हम लोग अर्थ वायर बोलेंगे। और उसी का तो इमेज आपका इसमें बनाया हुआ है, इमेज में और कुछ तो है नहीं। तो इमेज में देखिए आपको एक ग्रीन कलर का जो दिख रहा है इसको क्या बोला है, अर्थ वायर बोला है। उसको क्या बोला है, अर्थ वायर। आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा, ध्यान दीजिएगा, अर्थ वायर, इसको क्या बोलेंगे, अर्थ वायर। और ये रेड कलर वाला को क्या बोल रहा है, रेड कलर वाले को बोल रहा है लाइव वायर। क्या, लाइव वायर। और फिर ये ब्लैक कलर वाले को क्या बोल रहा है, न्यूट्रल वायर। अब ये तीनों को कनेक्शन इस तरह से होता है। तो वहां से आएगा, एक कहाँ पर आया, इलेक्ट्रिसिटी का ये जो हमारा फ्यूजर लगा हुआ रहता है वहां पर, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी मीटर के पास आया, फिर उसके बाद यहाँ डिस्ट्रीब्यूटर में आया। अब इतना दोनों के बीच में डिफरेंसेज होता है, पोटेंशियल डिफरेंस का गैप 220 वोल्ट का होता है। कितने का होता है, 220 वोल्ट का दोनों के बीच में गैप होता है। और इस तरह से कनेक्शन हम लोग किए हुए रहते हैं। तो ये आपको बताया गया है कि नहीं, Domestic electric circuit में तीन तरह का वायर यूज किया जाता है, उसका वायर का इंपॉर्टेंस क्या है और किस तरह से हमारा सप्लाई का चैन चलता है वो भी हमको क्लियर रहना चाहिए, है कि नहीं। एक एक बात को आपको समझते हुए बढ़ना है, है कि नहीं, बिना समझे आगे नहीं बढ़ना है। फिर देखिए उसके बाद क्या है, अब वो जब वायर का बात हो ही रहा है तो थोड़ा सा उसके बारे में भी जान लेते हैं, है कि नहीं। तो क्या लिखा हुआ है, अर्थ वायर। अर्थ वायर क्या है, अर्थ वायर क्या काम करेगा। फिर उसके बाद शॉर्ट सर्किट क्या होता है, ओवरलोडिंग क्या होता है। अरे ओवरलोडिंग के नाम से ही पता चल रहा है क्या, कोई चीज ओवर हो गया, ज्यादा हो गया तो उसको ओवरलोडिंग बोलेंगे, है कि नहीं। देखिए सबसे पहले अर्थ वायर का बात करते हैं। क्या लिखा हुआ है, protect us from electric shock in case of leakage of the current specially in the metallic body. अब क्या बोला है, appliances, it provides a low resistance path for a current in case of leakage of current. अब बोल रहा है क्या कि जैसे मान लीजिए ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है, कहाँ से, तो इलेक्ट्रिक शॉक से, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का जो झटका आपको लगने वाला है उससे बचाने का काम करता है। कौन, अर्थ वायर। कौन काम करता है, तो अर्थ वायर करता है। तो क्या करता है, यानी कि जो करंट का लीकेज है उसको क्या करता है, यानी कि मेटालिक बॉडी या जो भी अप्लायंसेज है उसका जो करंट का लीकेज है वो क्या करता है, सीधा वो कनेक्शन रहता है अर्थ के नीचे से, है कि नहीं, वो वहां पर ले जाके सप्लाई कर देता है, आपको झटका से बचा लेता है। It provides the low resistance path of the current in case of leakage current. अब है कि नहीं, और उसमें ज़्यादा रेसिस्टेंस भी नहीं रहता, पाथ में लो रेसिस्टेंस रहता है। फिर देखिए शॉर्ट सर्किट का बात क्या है, बोला है क्या कि when a live wire comes in the direction, क्या बोल रहा है कि when a live wire comes in the direct contact with the neutral wire, क्या एक्सीडेंटली, यानी कि कोई काम क्या हो गलती से हो जाए, है कि नहीं। तो बोला है क्या कि जब लाइव वायर क्या हो जाएगा, comes in the direct contact with the neutral wire, यानी कि हम लोग सुने होंगे क्या कि रेड वाला और ब्लैक वाला एक में क्या हो गया, टच कर गया, तो क्या हो गया, बहुत ज्यादा गड़बड़ हो गया। तो वही बोला है कि the resistance of a circuit becomes low which can result overloading, और ये दोनों का रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा बताइए, लो हो जाएगा, जिसके कारण से क्या होगा, ओवरलोडिंग की कंडीशन हो जाएगा। वो ब्लैक वायर और दोनों क्या रहना चाहिए, हमेशा सेपरेट रहना चाहिए। तो वही बोला है कि when live wire comes in the direct contact with the neutral wire accidentally the resistance of circuit becomes low which can result is overloading, जिसके कारण से क्या होता है, ओवरलोडिंग का कंडीशन क्रिएट हो जाता है। और फिर जब ओवरलोडिंग का क्रिएट हो गया तो ओवरलोडिंग के बारे में भी पढ़ना होगा। ओवरलोडिंग क्या होता है कि when current drawn in more than current carrying capacity of a conductor its result overloading. कहने का मतलब क्या है, मान लीजिए आप किसी में तरीके से, आपका मान लीजिए पढ़ाई ही है तो ओवरलोडिंग क्या हो जाता है, आपको पढ़ने का कैपेसिटी है दो घंटा का, आपको होमवर्क मिल गया तीन चार घंटा का, तो क्या हो जाएगा, आपका ओवरलोडिंग वाला कंडीशन हो जाएगा, मन उब जाएगा, है कि नहीं। तो ये बता रहा है ओवरलोडिंग का मतलब क्या कि जिस वायर से, जिस कंडक्टर से जितना करंट जाना चाहिए उससे ज्यादा आप भेजेंगे तो क्या होगा, ओवरलोडिंग का फंडा, है कि नहीं। तो वही लिखा हुआ है कि when current drawn more than the current carrying conductor capacity, यानी कि जो कंडक्टर का कैपेसिटी है उससे यदि ज्यादा करंट को दे रहे हैं तो फिर क्या होगा, उसका ओवरलोडिंग का कंडीशन देखने को मिलेगा, है कि नहीं। फिर देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट लिखा हुआ है काउजेज ऑफ ओवरलोडिंग, यानी कि ओवरलोडिंग का कारण क्या क्या है, है कि नहीं। जब मान लीजिए ओवरलोडिंग पढ़ ली तो आखिर पता रहना चाहिए कि ओवरलोडिंग का कारण क्या है।
पहला क्या लिखा हुआ है, एक्सीडेंटल। एक्सीडेंटल क्या लिखा हुआ है, इन ए वोल्टेज सप्लाई। क्या हाई वोल्टेज सप्लाई लिखा हुआ है क्या? ये लिखने का मतलब क्या है कि ये आपको देखने को मिलता है हाई वोल्टेज सप्लाई में, ये जब होगा क्या तो देखने को मिलेगा क्या हमारा कि ओवरलोडिंग का कंडीशन होगा। Accidental in a voltage supply, ये आपको अचानक से देखने को मिलेगा, हाई वोल्टेज सप्लाई हो रहा है तो उसमें आपको देखने को मिलेगा, है कि नहीं, हाई वोल्टेज सप्लाई आप कर लेंगे। फिर क्या लिखा हुआ है कि use of more than one appliances in a single socket. क्या मान लीजिए कि बोल रहा है क्या कि use of more than one appliances in a single socket, एक ही सॉकेट में क्या कर रहे हैं, सब अप्लायंसेज को यूज कर रहे हैं। देखिए ये सब बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, है कि नहीं। और ये बिहार यूपी ये सब वाले तो और ज़्यादा जुगाड़ू होते हैं। क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए एक ही बोर्ड में क्या है, एक ही प्लग है तो उसमें पहले वायर कर देते हैं, ऊपर से प्लग को खोस देते हैं, दो तीन का काम उसी में कर लेते हैं, है कि नहीं। तो इस तरीके से करेंगे तो क्या होगा, वहां ओवरलोडिंग का कंडीशन हो जाएगा। तो वो लिखा हुआ है क्या कि use of more than one appliances in a single socket, यानी कि एक ही सॉकेट में क्या करेंगे, दो तीन अप्लायंसेज को यूज करेंगे तो वहां ओवरलोडिंग के कंडीशन अरे होगा कि नहीं होगा बताइए। मान लीजिए कि आपका एक सब्जेक्ट का होमवर्क मिलता था, आप कंप्लीट कर लेते हैं। मान लीजिए कि तीन टीचर दे दिए आपको, science वाले भी कुछ होमवर्क दे दिए, मैथ वाले भी दे दिए और एसएसटी वाले भी दे दिए, तीनों का वर्कलोड बढ़ गया, तो उसी को तो बोलेंगे ओवरलोडिंग, है कि नहीं। उसी को क्या बोलेंगे, ओवरलोडिंग। तो ये बोल रहा है क्या कि एक ही सॉकेट में क्या हो गया, दो तीन अप्लायंसेज को हम लोग जब यूज करेंगे तो क्या होगा, ओवरलोडिंग के कंडीशन होगा, एक काउजेज होगा किसका, ओवरलोडिंग का। या एक्सीडेंटली वोल्टेज जब हाई हो जाएगा तो भी क्या होगा, ओवरलोडिंग का काउजेज होगा। अब देखिए सेफ्टी डिवाइस क्या होता है। सेफ्टी डिवाइस का नाम से ही नहीं पता चल रहा है क्या, वो हमको सेफ्टी देने का काम करेगा, वो सेफ्टी प्रोवाइड करेगा। तो पहला नंबर क्या है, इलेक्ट्रिक फ्यूज। जो इलेक्ट्रिक फ्यूज होता है वो क्या करता है, सेफ्टी डिवाइस है। और करेगा क्या, जैसे मान लीजिए कि बहुत बड़ा इलेक्ट्रिक सर्किट है, है कि नहीं, उसमें आपका सारा चीज कनेक्ट है, बल्ब भी कनेक्ट है, एसी चल रहा है, फैन चल रहा है, टीवी चल रहा है, कूलर चल रहा है, आपका सब चीज चल रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, मान लीजिए कि करंट का झटका आया, है कि नहीं, हाई वोल्टेज आया उधर से, तो सबको क्या कर देगा, डैमेज कर देगा। उसके लिए यूज करते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक फ्यूज कि जो भी झटका उधर से आया, वोल्टेज ज़्यादा आया, करंट ज़्यादा आया, तो उसका जो झटका है फ्यूज पर पड़े, फ्यूज को क्या करे, बर्बाद करे, लेकिन बाकी सबको फ्यूज क्या करता है, वो आराम से सेफ्टी रखता है। तो इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, सेफ्टी डिवाइस पड़ा, ये काम करता है। उसी तरह से अर्थ वायर का भी काम रहता है क्या, कि जब हम लोग को यानी कि वो अर्थिंग, अर्थिंग वायर का काम क्या रहता है, जब आपको करंट का लीकेज होगा तो उसको क्या करेगा, वो डायरेक्ट वो नीचे की तरफ सप्लाई कर देगा, यानी कि उससे झटका से हम लोग को बचाने का काम करेगा। क्यों, कौन सा, यानी कि अर्थ वायर जो होगा वो करंट के झटका से हम लोग को क्या करेगा, बचाने का काम करेगा। और फिर उसके बाद क्या है, एमसीबी। क्या है MCB? Miniature circuit breaker. Miniature circuit breaker कभी कभी सुने होंगे क्या कि जब ज्यादा वोल्टेज आता है उधर से तो बहुत सारे लोग बोलते हैं क्या कि देखो तो एमसीबी तो नहीं गिर गया है, उधर लाइन है लेकिन इधर आपको लाइन नहीं आ रहा है, करंट नहीं आ रहा है, तो हम लोग देखते हैं क्या कि देखो तो एमसीबी तो नहीं गिर गया है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब आपका वोल्टेज ज़्यादा होता है, करंट ज़्यादा फ्लो होता है, तो उस समय क्या होता है, वो एमसीबी क्या करता है, आपको सुरक्षा एक तरह से देता है, सेफ्टी डिवाइस के तौर पे यूज होता है। अब वो नीचे हो जाएगा तो आगे तो क्या आगे डैमेज नहीं करेगा, खुद क्या हो गया वहां से ऑफ कर दिया आगे का कनेक्शन का। अब जब मान लीजिए कि उसका आपका वो डैमेज जो होने वाला था सर्किट, उससे तो बचा लिया ना, वहां पर क्या कर दिया, कनेक्शन को कट कर दिया। वो नीचे होने का मतलब वो कि वहां से अब जो सर्किट के बाद सप्लाई होना था करंट, उसको ऑफ कर दिया, है कि नहीं। तो ये आपका तीन सेफ्टी डिवाइस पता रहना चाहिए, इलेक्ट्रिक फ्यूज, अर्थ वायर और एमसीबी, है कि नहीं। मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, उसका क्या नाम है, पूरा नाम इसका जो है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर है। तो ये हम तीन चीज यूज करते हैं सेफ्टी डिवाइस के तौर पे, ठीक है। तो ये, ये भी चैप्टर आपका फिनिश हुआ, यानी कि कहने का मतलब अब आप लोग का जो class 10th का physics है यहाँ आपका फिनिश होता है। Magnetic effect of electric current, ये चैप्टर आपका फिनिश, यानी कि physics फिनिश हो गया, है कि नहीं। Thank you for watching this video. फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।